नमस्कार दोस्तों, मैं सुप्रियो आपको स्वागत करता हूं care of web के एक नए वीडियो में। दोस्तों आज का वीडियो हमारा एलिमेंटर के 2.8.0 Updates के बारे में है। एलिमेंटर ने अपने पिछले वर्जन 2.7.6 को अपडेट कर दिए हैं 2.8.0 में, और इस वर्जन में एलिमेंटर ने कुछ मेजर चेंजेस किए हैं अपने इंटरफेस और फंक्शनलिटी में, और एक एक्शनेबल टास्क भी ऐड किए हैं। मतलब अगर आप इस वर्जन को अपडेट करते हैं तो आपके एंड से भी एक एक्शन लेना पड़ेगा। तो ये सारी चीज़ क्या है मैं इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ और कंपेयर करते हुए आपको सारी चीज़ मैं यहाँ पर demonstrate करने वाला हूँ। तो ये वीडियो आगे देखते रहिए, और अगर आप इस चैनल में नए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ में बेल आइकन भी दबाइए ताकि वर्डप्रेस और एलिमेंटर के ऊपर आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलते रहे। दोस्तों एलिमेंटर का जो पहला अपग्रेडेशन है वो है कलर पिकर टूल्स में। जब हम पिछले वर्जन में किसी भी एलिमेंट पर कलर हम चूज़ करते थे तो यहाँ पर ऐसे एक बॉक्स आपको दिखाई देता और आप यहाँ से कलर चूज़ कर सकते थे, लेकिन इस कलर को आप यहाँ पर कहीं भी सेव नहीं कर सकते थे। लेकिन अगर आप यहाँ पर नए वर्जन में देखें तो देखिए यहाँ पर टेक्स्ट कलर जब आप क्लिक करेंगे तो आपका कुछ अलग सा इंटरफेस आपको यहाँ पर दिखाई देगा। तो अगर हम इस यहाँ पर एक कलर चूज़ करते हैं और हम चाहते हैं कि इस कलर हमें यहाँ पर ये जो पैलेट है इसमें सेव करके रखे, तो यहाँ पर एक प्लस बटन है। अगर हम इस प्लस बटन को क्लिक करते हैं तो हमारा जो ये कलर है ये यहाँ पर सेव रह जाएगा। तो अगर हम चाहें तो ये सेम कलर हम हमारे साइट के दूसरे एलिमेंट में इजीली हम उसको यूज़ कर सकते हैं। जैसे अगर हम इस टेक्स्ट के ऊपर हम क्लिक करते हैं तो देखिए हमने जो कलर वहाँ पर पिक किए थे वो यहाँ पर शो कर रहे हैं। तो मतलब सेम कलर हम इजीली यूज़ कर सकते हैं। तो ये एक बहुत ही यूज़फुल अपडेट्स है। इससे हम हमारे साइट का जो कलर है उसको हम यूनिफॉर्म कर सकते हैं बहुत ईजीली। और अगर आपको किसी भी कलर को यहाँ ऊपर से हटाना है तो उस कलर को आप क्लिक कीजिए और इसको ड्रैग करके यहाँ पर जो डिलीट बॉक्स है उसमें आप यहाँ पर छोड़ दीजिए। तो देखिए वो कलर यहाँ से हट जाएगा। जैसे अगर हम इस रेड को यहाँ से क्लिक करते हैं और इसको यहाँ पर छोड़ देते हैं तो ये कलर यहाँ से हट जाएगा। और नीचे देखिए यहाँ पर ऑपेसिटी का एक ऑप्शन दिया है। जो ऑपेसिटी बार हमारा पिछले जो वर्जन था उसमें साइड में था वो अभी हमारे नीचे है। और यहाँ से हम कलर रेंज चूज़ कर सकते हैं और यहाँ से हम ऑपेसिटी कंट्रोल कर सकते हैं। तो ये एक बहुत ही टाइम सेविंग और यूजफुल अपडेट्स एलिमेंटर ने इस वर्जन में लॉन्च किए हैं। अभी हम नेक्स्ट अपडेट्स देखते हैं। यहाँ पर जो हैमबर्गर आइकॉन है अगर हम इसको क्लिक करते हैं तो इस मोर सेक्शन में एक नए ऑप्शन ऐड हो गए हैं, वो है प्रेफरेंस। ये हमारे जो पिछले वर्जन था उसमें आपको यहाँ पर नहीं दिखाई देगा। यहाँ पर गो टू लिखा हुआ है और यहाँ पर फाइंडर और व्यू पेज है। लेकिन ये जो नए जो वर्जन है इसमें आपको यहाँ पर गो टू के जगह मोर दिखाई देगा और यहाँ पर प्रेफरेंस एक ऑप्शन दिखाई देगा। अगर आप प्रेफरेंस को क्लिक करते हैं तो यहाँ पर UI theme है, मतलब आपका जो इंटरफेस है वो आप डार्क और लाइट मोड में कन्वर्ट कर सकते हैं। जैसे अगर हम यहाँ पर डार्क मोड सिलेक्ट करेंगे तो देखिए ये जो पैनल है ये डार्क हो जाएगा, एक डार्क मोड में कन्वर्ट हो जाएगा। तो यहाँ पर जो ऑटो डिटेक्ट का ऑप्शन है ये आपके मैकबुक के साथ इंटीग्रेटेड है। मैकबुक जब नाइट मोड में जाएगा तब ये भी नाइट मोड में आ जाएगा। तो ये भी एक नए फंक्शनलिटी एलिमेंटर ने इस वर्जन में ऐड किए हैं। और यहाँ पर एडिटिंग हैंडल्स को कंट्रोल करने के लिए एक ऑप्शन दिया गया है। अगर आप इसको ऑफ कर देते हैं तो देखिए यहाँ पर होवर करने पर आपको यहाँ पर 3 ऑप्शन दिखाई देगा और कॉलम का कुछ भी ऑप्शन नहीं दिखाई देगा। लेकिन अगर आप इसको ऑन करते हैं तो कॉलम में आपको यहाँ पर डुप्लीकेट, ऐड कॉलम और डिलीट कॉलम का ऑप्शन मिलेगा और यहाँ पर भी डुप्लीकेट का ऑप्शन मिलेगा। और यहाँ पर enable light box in editor का ऑप्शन दिया गया है, जो हमारा पिछले वर्जन में ग्लोबल सेटिंग के अंदर था, वही जो enable light box in editor है उसको अभी यहाँ पर लाया गया है। नेक्स्ट चेंजेस है एलिमेंटर के रिस्पॉन्सिव फंक्शन के ऊपर। अगर हम पिछले वर्जन में रिस्पॉन्सिव टैब में जाते थे और किसी भी सेक्शन को या किसी भी एलिमेंट को हम रिस्पॉन्सिव बनाते थे तो वो हमें क्लियरली मालूम नहीं पड़ता था कि कौन सा कौन सा सेक्शन या कौन सा एलिमेंट हमने रिस्पॉन्सिव किए हैं अलग अलग डिवाइस के लिए। जैसे अगर मैं यहाँ पर हाइड ऑन डेस्कटॉप कर देता हूँ तो देखिए यहाँ पर कुछ भी आपको मालूम नहीं पड़ेगा। लेकिन अगर आप यहाँ पर नए वर्जन में आए और हाइड ऑन डेस्कटॉप कर देते हैं किसी एलिमेंट को तो देखिए उसमें एक ग्रे बैकग्राउंड यहाँ पर आ जाते हैं और इसमें आपको क्लियरली मालूम पड़ता है कि ये जो एलिमेंट है ये डेस्कटॉप के लिए हाइड है। सेम अगर हम यहाँ पर मोबाइल के लिए ये जो है इसको हम हाइड ऑन मोबाइल करेंगे और इसको हम यहाँ पर रिस्पॉन्सिव मोड में देखेंगे तो देखिए ये जो डेस्कटॉप का टाइटल था वो अभी क्लियर दिख रहा है और ये जो मोबाइल में हाइड किया गया है वो अभी यहाँ पर शो कर रहा है कि ये जो सेक्शन है इसको हम मोबाइल में हाइड करके रखे हैं। अभी हम एक्शनेबल अपडेट्स के बारे में जानेंगे। देखिए ये जो पिछले वर्जन था उसमें अगर हम किसी भी एलिमेंट या किसी भी सेक्शन को हम लाइब्रेरी से इंपोर्ट करना चाहते थे तो वो इजीली हम इंपोर्ट कर सकते थे, सिर्फ एक क्लिक करते और वो हमारे जो कंटेंट था वो इंपोर्ट हो जाते थे। लेकिन यही चीज़ अगर हम 2.8.0 में करना चाहेंगे तो देखिए यहाँ पर कुछ आपको एक्शन करना पड़ेगा और वो क्या है चलिए मैं आपको दिखाता हूँ। यहाँ पर जब मैं इस सेक्शन को ऐड करने के लिए यहाँ पर क्लिक करता हूँ, देखिए यहाँ पर कनेक्ट टू टेम्पलेट लाइब्रेरी का एक पॉपअप यहाँ पर अपीयर हो गए हैं। और यहाँ पर आपको क्या करना है, आपके एक अकाउंट क्रिएट करना है एलिमेंटर के साथ और उसको यहाँ पर कनेक्ट करना है। अगर आप एलिमेंटर प्रो यूज़ करते हैं तो अपना अकाउंट यहाँ से ऐड कर दीजिए और अगर फ्री वर्जन यूज़ करते हैं तो यहाँ से एक अकाउंट क्रिएट कर लीजिए और उसको ऐड कर दीजिए। तो मैं दिखाता हूँ कैसे अकाउंट क्रिएट किया जाता है, उसको ऐड किया जाता है। तो हम गेट स्टार्टेड पर क्लिक करेंगे और यहाँ पर एक लॉगिन फॉर्म अपीयर हो जाएगा, क्योंकि मेरे अकाउंट पहले से ही है इसलिए ये ऑटो फिल्ड हुआ है। लेकिन हम क्रिएट एन अकाउंट पर क्लिक करेंगे और यहाँ पर साइन अप का जो फॉर्म है इसको हम फिलअप करेंगे और यहाँ पर हमारा इस अकाउंट के लिए पासवर्ड डालेंगे और यहाँ पर हम क्रिएट अकाउंट कर देंगे। देखिए यहाँ पर आपको पूछा जा रहा है कि आपके प्लगइन का जो नॉन सेंसिटिव डेटा है वो एलिमेंटर को आप यूज़ करने देना चाहते हैं या नहीं। तो अगर चाहते हैं तो आप दे सकते हैं, लेकिन अगर आप नहीं चाहते हैं तो इस बॉक्स को अनचेक कर दीजिए और यहाँ पर कनेक्ट कर दीजिए। कनेक्ट करने के बाद देखिए दोस्तों, वो जो टेम्पलेट था वो अभी इजीली यहाँ पर इंसर्ट हो गए हैं। और ये आपको एक बार ही करना है, आपको बार बार नहीं करना पड़ेगा। अगर हम चाहें इस टेम्पलेट को इंसर्ट करने तो अभी क्योंकि हमारा जो अकाउंट है कनेक्टेड है तो वो हमें दूसरी बार नहीं पूछेगा, वो ऑटोमेटिक इंस्टॉल हो जाएगा। तो ये एक एक्शनेबल टास्क है जो आपको करना है ये नए वर्जन के साथ। तो यही कुछ बेसिक चेंजेस है Elementor 2.8.0 में। अगर आप elementor page builder के बारे में और ज़्यादा जानना चाहते हैं तो हमारे चैनल में Elementor tutorial in Hindi available है, आप जाकर वो देख सकते हैं। दोस्तों अगर ये वीडियो आपको अच्छे लगे तो इसको लाइक कीजिए और अगर आप इस चैनल में नए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ में बेल आइकन भी दबाइए ताकि एलिमेंटर और वर्डप्रेस के ऊपर आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलते रहे। और अगर आपके मन में एलिमेंटर के ऊपर कोई सवाल है तो कमेंट्स में जाके मुझसे पूछिए, मैं उसका जरूर उत्तर दूंगा। धन्यवाद दोस्तों।